हेलो गाइज मैं पायल वेलकाम टू डी एंडी न्यूज हर एक दिन की नए खबरे पाने के लिए इस चानल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबा दीजिए दोस्तों बोलीवुड में तो वेसे तमाम अभिनीत्रिया है जिने फैंस उनकी खूपसूर्ती और अच्छी एक्टिंग की वज़े से जानते हैं लेकिन निमे से कुछ ऐसी अभिनीत्रिया भी है जो अपने मासूम चहरे की वज़े से फैंस के दिलों पर राज करती है आज हम आपको ऐसी ही पांच एक्टर्स के बारे में बताने जा रही हैं इस लिस्ट में सबसे पहले नाम आता है एक्टर्स अमरिता राव का विवाब फिल्म में जब उनकी मासूमियत पर उभर कर आई तो फैंस उनके दीवाने हो गए मैं हूना इश्किविस के जैसे फिल्मों मे नजर आने वाली अमरिता ने जादा फिल्म में नहीं की साल 2016 में उन्होंने शादी कर ली इस साल वो आखरी बार फिल्म ठाकरे में नजर आई इस फिल्म में वो बाल साहब ठाकरे की पत्नी के किडार में नजर आई थी इस लिस्ट में दूसरा नाम आता है आलिया भटका व लीड रोल में दिखी थी, इस फिल्म से उन्होंने दर्शकों के बीच अपनी जंग्या बना ली थी, अपने मासूम चहरे की वज़े से वो यूवा दर्शकों में काफी लोग प्रिया है, फिलाल इंदिनो आलिया ब्रहमास्तर की सूटिंग में व्यस्त है, इस कड़ी में ती दर्शक उनके धीवाने हो गए, इसके बाद एक विलन में उनकी मासूमियत को दर्शकों ने देखा, हाल ही में शरद्धा की फिल्म साहो का टेजर रिलीज हुआ है, इस फिल्म में शरद्धा पहली बार एक्शन करती हुई नजर आएंगी, नमबर चार, दिशा पाटनी, दिशा पाटनी ने 13 जून को अपना 27 वा जनम दिन सेलिब्रेट किया था, दिशा ने अपनी केरियर की शुरुवात 2015 में तेल को फिल्म लोफर से की थी, लेकिन उन्हें असली पहचान बॉलिवुड फिल्म MS धोनी ता अंटोल स्टोरी से मिली, इसमें उन्होंने धोनी की प्रेमिक का किरदार निभाया था, इसी फिल्म से वो रातो रात स्टार बन गई, हाली में दिशा सलमान खान की फिल्म भारत में नजर आई थी, इस लिस्ट में जो आखरी नाम है वो है सहफ अली खान और अमरिता सिंग की बेटी सारा अली खान का, केदारनात फिल्म से पर बड़ा असर किया है